So Hello Everyone, तो back to back 3 important news निकल के आ रहे हैं आपे, पहली news तो यह है कि आप लोगों को CDS 2 2021 का result है, written result वो declare कर दिया गया है, जिसके regarding मैंने बताया था, अभी एक हफते पहले ही कि एक हफते में आप लोगों का result आ जाएगा CDS का जोकी आ चुका है, और दूसरी important news यह है कि CDS 1 2022 का जो notification ह है, वो release हो चुका है, और साथ ही साथ NDA 1 2022 का notification भी release हो चुका है, जब से आप लोगों का, NDA और CDS आपको पता है, एक ही दिन होता, अब से होने लगा आपका exam, अभी 14th November को हुआ था एक साथ, अभी जो अगला exam होगा, वो 10th April को होगा, सबसे पहले तो यह result की list है, काफी सा important जो चीज है, इस वीडियो में जो दिखाना चाहता हूँ, वो मैं आपको दिखाता हूँ अभी, जो important चीज है, वो यह है, कि इस बार जो CDS में आपकी 341 total vacancies निकली है, यह मैं सिर्फ अभी CDS की बात कर रहा हूँ, अभी मैं NDA के notification पे भी आऊंगा, लेकिन आपने भी एक enrollment का wait, इंतजार करने से अच्छा है, कि आप लोग alternatives, बाकी सारे exams में भी हाथ मारे हाथ आजमाए अपने, क्योंकि यह जो मैं आपको पहली बता चुका हूँ, अभी मैं आपको बताता हूँ, जो मेरे काफी जाने वाले students है, जिनको भी मैंने पिछले कुछ महीनों में guide किया था CDS के लिए, वो उन में से काफी students थे, जो enrollment का wait कर रहे थे, कुछ थे, जो result का wait कर रहे थे, ठीक है, तो ऐसे students ने यहाँ पे return clear कर लिया है, तो फिर आप भी कर सकते हैं, मैं यहाँ पे सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ, कि अगर आप eligible हैं, मैं पहले बता तूं, CDS के लें, कोज गाटी, खैर अभी CDS पे आते हैं, CDS और NDA, जो main है, ठीक है, या तो आप CDS के लिए eligible होगे हैं, फिर NDA के लिए, तो अगर आप eligible हो, और अगर आप preparation ज़रा सा भी, यानि की ज़रा सा भी से मेरा मतलब है कि अगर आपके अंदर guts हैं, preparation स्टार्ट करने के तो बि quality, history, geography, ये तो आता ही है, प्लस science भी होता है, ठीक है स्टी में science को भी include करता हूँ, साथी साथ ऐसी NDA में भी होता है, ये जो होगे आपका पूरा quality, geography, history और science, ये चारो portion GK के अंदर गुसे हुए हैं, ये आप मुझ पे completely छोड़ सकते हो, जिस प्रकार, Air Force में आपने directly questions दे device करवा दिये थे, तो वहाँ से कुछ questions देखने को मिले, current interface से पूर ये देखने को मिले, लेकिन अब जो मैं आपको चीजने देने वाला हूँ, मैं ये नहीं बोला हूँ कि कल से ही आपनों की classes start हो जाएंगी, NDA series के नहीं, अभी मैं busy हूँ कि आपको पता एक और vacancy निकली ह तो इस वाज़े से इसमें आपको टाइम नहीं मिल पाता है, एक महीने के अंदर exam खतम हो जाएगा, उसके पहले ही पहले मैं आपका NDA CDS का course चालू कर दूँगा, मैं फिर से repeat कर दूँँ, आप completely rely कर सकते हो, मैं एक एक चीज, एक एक topic यहाँ पर करवाने वाला हूँ with practice, और उसी से ही आपको सारे questions देखने को मिलेंगा, अगर आपने वो चीज कर लिया course पूरा तो, और मैं फिर से बता दूँँ, कोई paid course नहीं, जैसे as usual, अभी तक जैसे राय free, सारी चीज़े free रहेंगी, ठीक है, और अगर आपने वो कर लिया, तो आप यह मानगे इचले, cut-off का आपको फिर tension लाइने के जरुत नहीं, कि हम GK के वज़े से तो कहीं नहीं रहे जाएंगा, ठीक है, तो वो आपको tension लाइने के बिलकुल भी जरुत नहीं पड़ेगी, that I am committing in this video, यह है आपका NDA का notification, total 400 app vacancies है, आप देख सकते हो कि कौन सी post में, RB में कितनी, Navy में कितनी है और Air Force में कितनी है, ठीक है, इसके applications चालू हो चुके हैं, ठीक है, तो आप as soon as possible इसके लिए apply कर दो, NDS, EDS, दोनों के लिए applications चालूगा और आपको बता, दोनों ही exam एक साथ होंगा, अब exam कब होंगे, 10th of April को आपके दोनों exam होंगे, जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, और थोड़ा lesser side में भले रख सकते हैं, कम की side में, लेकिन ज्यादा की side में तो यह बिल्कुल भी नहीं है, तीन महिने का time, अगर आप इकदम beginner है, तो आपको इकदम अभी से start करना होगा, और मेरा जो commitment है, जीगे के लिए, वो commitment आखिर दम तक रहेगा, 10th April को आप इस चीज़ क करूंगा, तो रगलर रहेंगी, और वहां से आपको exam, में जो है, आपके directly questions देखने को मिलेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर important बात यह है, कि आप लोग का जो form filling का, जो last date है, वो 11th January है, तो इस date तक अपना form आप जरूर फिल करते हैं, और अपनी preparation भी start करते हैं, जो भी आपका preparation level है, उस हिसाब से, ठीक है, और मैं आपर regular basis पर guide करता रहूंगा, और सारी चीज़े मैं आपको clear कर दी है, कि मैं आपको GK science पूरा portion करवाने वाला हूँ, और उसके regarding आपको बिलकुल भी tension लेने के जरूरत नहीं, जितना भी मैं आप notes वगरा दूंगा, सिर्फ आपको उत graduation नहीं हुई है, ठीक है, और अब India के लिए overage हो चुके हैं, कुछ भी conditions है, तो अभी मैं परमार SSC पे classes ले रहा हूँ, ICR exam, जो की काफी अच्छी opportunity है, तो आप उसको check out कर सकते हो, यानि कि आप कहीं ने कहीं hustle जरूर करो, मेरा बस motive इतना है, कि मैं अगर आप लोगं के लि हम तब तक कहीं और भी try जरूर करें, अपने time को waste ना करें, ठीक है, preparation करते रहें, और बाकी exams में भी अपनी opportunity देखते रहें, और यही कारण है कि आपनों की जो post guard की जो vacancies निकली हैं, उसमें भी आप जरूर हसल करें, ठीक है, जितनी भी vacancies कम हैं, doesn't matter, बट आप करें, ठीक पुरा schedule वगरा सारी चीज़ें आपको morning वाली वीडियो में मिल जागी कल, जो morning में आगी strategy वगरा सारी चीज़ें, तो get ready और subscribe कर लेना channel को, और notification bell को press कर लेना ताकि आपको आने वाली important videos के notifications मिलती रहें, और अगर आपका कुछ suggestion है, doubt है, query है, कोई exam के regarding, कोई और exam के regarding, तो भी आप comment section में बता सकते हो, ठीक है, be motivated and keep hustling, keep preparing, धन्यवाद